सब्सक्राइब करें इस वीरपूरश की सहादत से संपूर देश में देशभक्ती की लहर उमर पड़ी उनके वीरता को अमर करने के लिए गीत लिखे गए और इनका बलिदान लोक गीतों के रूप में मुखरित हुआ खुदी राम बोस की सम्मान में भावपूर्ण गीतों की रचना हुई जो बंगाल में लोक गीतों के रूप में प्रचलित हुए खुदी राम बोस का जन्म 3 दिसंबर 1889 इसबी को बंगाल में मिदनापुर जिले के हवीवपुर गाउं में हुआ था उनके पिता का नाम त्रेलोखिनात बोस और माता का नाम लक्षमी प्रिदेवी था बालक खुदी राम के सिर से माता पिता का साया बहुत चल्दी ही उतर गया था इसलिए उनका लालन पालन उनकी बड़ी बहन ने किया था उनके मन में देशवक्ती की भावना इतनी प्रवलती कि उन्होंने स्कूल के दिनों से ही राजनेतिक गत्वीदियों में भाग लेना प्रारंब कर दिया था 1902 और 1903 के दोरान अर्विंद खोस और भगनी निवेदिता ने मैधनीपूर में कई जन सभाएं की और उनके क्रांतिकारी समूहों के साथ भी गोपनी बैटकें आयोजित की खुदीराम बोस भी अपने शहर के उस युवा वर्ग में शामिल थे जो अंग्रेजी हुगूमत को खाड़ फेकनी के लिए आंदोलन में शामिल होना चाहता था क्रांतिकारी जीवन कैसा था वीसवी सदी के प्रारंभ में स्वधीनता आंदोलन की प्रगती को देख अंग्रेजों ने बंगाल विभाजन की चाल चली जिसका घोर विरोध हुआ इसी दोरान सन 1905 इश्वी बंगाल विभाजन के बाद खुदीराम बोस स्वधीनता आंद क्रांचारियों को निशाना बनाया वे रेवल्यूशनरी पार्टी में शामिल हो गए और वंदे मातरम के परचे वित्रित करने में भी महत्यपूर गूमिका निभाई सन 1906 में पुलिस ने बोस को दो बार पकड़ा 28 फरवरी सन 1906 को सोनार बंगला नामक एक इस्तिहार बाठते हुए बोस पकड़े गए पर पुलिस को चकमा देकर भागने में सफल रहे इस मामले में उन पर राजित्रोह का आरोप लगाया गया और उन पर अभियोग चलाया परंतु गवाही ना मिलने से खुदी राम निर्दोस छूट गए दूसरी बार पुलिस ने उन्हें 16 माई को गिरफतार किया पर कम आयू होने के काल उन्हें चेतावनी देकर छोड़ दिया गया इनके जीवन की सबसे बड़ी योजना किंग्स फोर्ट को मारने की योजना थी बंगाल विभाजन के बिरोध में लाखों लोग सड़कों पर उतरे और उनमें से अनेकों भारतियों को उस समय कलकत्ता के मजिस्ट्रेट किंग्स फोर्ट ने क्रूर दिया वै क्रांधी कारि अंग्रेजी हुकूमत ने किंग्स फोर्ट के कारे से खुश होकर उनकी पदोनती कर दिया और मुजफरपूर जेले में सत्र नयायदीस बना दिया करांधीकारियों ने किंग्स फोर्ट को मारने का निश्य किया और इस कार के लिए चैयन हुआ खुदी राम बोस और प्रफ करने लगे खुदी राम ने अंधिरे में आगे वाली बग्गी पर बंफे का और उस बग्गी में किंग्स फोर्ट नहीं बल्कि दो यूरोपियन में मिलाए थी जिनकी मौत हो गया अफरा तफरीक के बीच दोनों वहां से नंगे पाउं भाग भाग कर ठक गये खुदी रा यानी रेल्वे स्टेशन पहुँचे और वहां एक चायवाले से पानी माग पर वहां मौजूद पुलिस वालों को उन पर शक हो गया और बहुत मसकत के बाद दोनों ने खुदी राम को गिरफतार कर लिया गिरफतारी और फासी खुदी रामबोस को गिरफतार कर मुकदमा चलाया गया और फिर फासी की सजा सुनाए गए 11 अगस सन 1908 को उन्हें फासी दे दी गए उस समय उनकी उम्रमात 18 साल और कुछ महीने थी खुदी रामबोस इतने निडर थे कि हाथ में गीता लेकर खुशी खुशी फासी पर चड़ गए उनकी निडरता वीरता शहादत ने उनको इतना लोकप्री कर दिया कि बंगाल के जुलाहे एक खास किस्म की धोती बुनने लगे और बंगाल के राष्टवादियों और क्रांतिकारियों के लिए वह अनुकरणी हो गए उनकी फासी के बाद विद्यार्थी होता था अनलोगों ने शोक मनाया और कई दिन तक स्कूल कॉलेज बंद रहे इंदनो नौ जवानों में एक ऐसी धोती का प्रचलन हो चला था जिसके किनारी पर खुदी राम लिखा होता था दोस्तों ऐसा था खुदी राम बोस्त का जीवर आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स के मांधियम से बता सकते हैं वीडियो को लाइक करें शियर करें सब्सक्राइब करना ना भूलें थांक्यू दोस्तों थांक्स फॉर वाचिंग जै हिंद